हरियाणा विधानसभा चुनाव में EVM हैक का मामला पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट पहुंचेगा। इसके लिए कांग्रेस ने तैयारी पूरी कर ली है। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष उदय भान ने दावा किया है कि चुनाव में 14 विधानसभा सीटों पर धांधली की गई है, जिसके लिए पार्टी के पास पर्याप्त सबूत है। कांग्रेस ने जिन 14 सीटों पर EVM हैकिंग का दावा किया है, उनमें चार सीटें ऐसी हैं जिन पर जीत हार का अंतर तीन हजार से कम है। वहीं एक विधानसभा सीट ऐसी भी है जिस पर भाजपा उम्मीदवार ने महज बत्तीस वोटों से जीत दर्ज की है। EVM को लेकर कांग्रेस ने तीन बड़े आरोप लगाए हैं, जिसमें पहला आरोप है कांग्रेस अध्यक्ष उदय भान ने हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे EVM हैक करके बदलने का बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि 8 अक्टूबर को चुनाव के नतीजों से पहले कांग्रेस के हरियाणा प्रभारी दीपक बाबरिया को एक मैसेज मिला था। दीपक बाबरिया को चुनावी नतीजों से पहले सुबह साढ़े सात बजे मैसेज आया, जिसमें कहा गया कि कांग्रेस 14 सीट लूज करेगी। इस मैसेज में 14 विधानसभा सीटों को EVM को हैक करके बीजेपी जीतेगी, ये दावा किया गया था। दूसरा आरोप में प्रदेश अध्यक्ष उदयभान ने कहा कि तीन मैसेज दीपक बाबरिया को मिले थे, लेकिन उनकी तबीयत खराब थी, इस कारण से हमें ये मैसेज 9 अक्टूबर को मिल पाए। अगर दीपक बाबरिया को मिले मैसेज हमें सुबह 8 अक्टूबर को मिल जाते तो हम नतीजों से पहले भांडा फोड़ कर देते। प्रदेश अध्यक्ष ने आरोप लगाया और कहा कि EVM हैक होने के कारण ही 14 सीट कांग्रेस ने लूज की है। मैसेज में सुबह ही बता दिया गया था कि 14 कौन-कौन सी सीट कांग्रेस हार रही है। तीसरे आरोप में प्रदेश अध्यक्ष उदय भान ने कहा कि इस मामले में जो व्यक्ति है वह दीपक बाबरिया उसको जानते हैं। दीपक बाबरिया को आशंका है कि अगर वह उस व्यक्ति का नाम लेंगे तो उनका मर्डर हो सकता है, इसलिए वे उसका नाम नहीं बता रहे। प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि चुनाव आयोग में कांग्रेस ने शिकायत की थी, लेकिन कोई वहां से कार्रवाई की उम्मीद नहीं थी। चुनाव आयोग पहले ही सरकार के इशारों पर काम कर रहा था।